किसानों के हित में कुछ बिल पास हुए हैं। हमारे देश के कुछ मंदबुद्धि लोग जिनकी फितरत यही है कि किसी भी तरह से भारत में भारत की जनसंख्या को बरगलाना, बहकाना और उनको गलत रास्ते पे ले जाना, उनका एक यही रूप रहा है। ट्रैक्टर रैली का भयावह रूप जो इन लोगों ने दिखाया, मासूम लोगों पे जो अत्याचार किया, उसका भयावह रूप पूरा हिंदुस्तान क्या पूरे संसार ने देखा। भटकाने का जो काम कर रहा है वो विदेशी लोग कर रहे हैं। विदेशी कौन है? देखिए, खालिस्तान के समर्थन में जितने भी हैं, आज उन लोगों ने पूरा सपोर्ट कर रखा है, चाहे वो पैसे से हो, चाहे वो हथियार से हो, चाहे वो उनके खाने पीने का जुगाड़बाजी करने से हो, चाहे रहने की व्यवस्था करने से हो, हर चीज़ की व्यवस्था विदेशी लोगों ने कर रखी है। और किस लिए कर रखी है? कि वो भारत को बदनाम करना चाहते हैं। देखिए, किसानों के ऊपर हिंदुस्तान के अंदर कितना अत्याचार हो रहा है। आज अमेरिका भी हमारे समर्थन में उतर के आया है। भाई, ये जो कानून बना है किसानों के पक्ष में, और इस चीज़ को और इन बातों को कानून के हित में रख के किसानों के लिए लागू करा जाना चाहिए, जिससे किसानों को फ़ायदा हो। और दूसरी चीज़ है, विदेशी लोगों का एक फंडा ये रहा है कि भारत के अंदर किसी भी तरह से शांति स्थापित होते हुए नहीं देखना चाहते। ये हर जगह भारत के अंदर अशांति देखना चाहते हैं।
सर, जिस तरीके से हमारे पीएम ने भी कहा है कि जो जीवी और परजीवी मतलब जो आंदोलन चला रहे हैं, इनका एक इनकी एक जमात है, जिस तरीके से आंदोलन को हैक करते हैं, चाहे वो नर्स आंदोलन हो या सीए का आंदोलन हो या किसान आंदोलन हो, वो या वकीलों का आंदोलन, वो हर जगह मिलेंगे।
देखिए, मीडिया ये हमारे देश का एक कुचक्र है, या हमारे देश का दुर्भाग्य है, या हमारे देश का कहने का मतलब समझ लो कि ऐसे गद्दार लोगों का पालन पोषण और ऐसे गद्दार लोगों का हमारे देश के अंदर जो आश्रय मिला हुआ है, ये हमारे देश का एक बहुत बड़ा दुर्भाग्य है। ऐसे लोग क्या है कि जहाँ पर भी हमारे देश के खिलाफ कुछ भी अनहोनी, दुर्घटना या घटना, कोई भी ऐसी बात होती है, उसमें बढ़ चढ़ के आगे बढ़ के हिस्सा लेते हैं। किस लिए लेते हैं? क्योंकि ये मीडिया में और टीवी में हर समय दिखना चाहते हैं। आज कम्युनिस्ट पार्टी, जो कि किसने कभी भी भारत का भला नहीं चाहा, जितने भी भारत के खिलाफ आंदोलन होते हैं बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं। शहला राशिद, हमारा नसीरुद्दीन शाह अवार्ड वापसी गैंग, ये एक भी निकल करके सामने नहीं आया कि किसानों का आंदोलन गलत है। हाँ, अगर ये आंदोलन, अगर ये आंदोलन अगर हमारे देश के पक्ष में होगा, ये बिल्कुल भी नहीं आएगा। जो विपक्ष में होगा वहीं फोटो खिंचाने के लिए आ जाएंगे ये लोग। और आप देखिए हमारे देश के अंदर ऐसे ऐसे लोग आकर के कूदने लगे हैं। मियाँ खलीफा, कैबरे डांसर, क्या नाम है उसका, रेहाना। बताइए मियाँ खलीफा, अरे तुम पॉर्न स्टार है, गंदी लड़की और गंदा ही आंदोलन लोगों का साथ देने वाली। एक बात बताओ, तेरा काम क्या है आंदोलन के लिए इसमें बोलने का? कितना पैसा खा के बोल रही है? और तेरे रिश्ते किससे हैं? राहुल गांधी से हैं, जेएनयू वाले से हैं, कम्युनिस्ट पार्टी से हैं, किससे? इसका भी तो खुलासा करो। और किसानों के पक्ष में जो बोल रही है, कितना पैसा लेके बोल रही है, उसका भी खुलासा करो। रेहाना एक इतना सब कुछ होते हुए, रेहाना एक कैबरे डांसर होते हुए और इतना सब कुछ गाना बजाना करते हुए, इतना पैसा कमाने के बाद और भारत के विरोध में आकर के खड़ी हो जाती है, हैं कि ये भारत के किसानों में जायदायती हो रही है, अत्याचार हो रहा है किसानों के ऊपर। तेरे ऊपर भी तो अत्याचार हुआ था, हमने तो आवाज़ नहीं उठाई थी। भूल गई अपना सोलह सत्रह अठारह साल का टाइम, कितना अत्याचार हुआ था तेरे ऊपर, तभी तो तू स्टार बनी, पॉर्न स्टार बनी। अरे तुम एक बात बताओ, पॉर्न स्टार हमारे देश में कोई काम नहीं है। हमारा देश समर्थ है, हमारे देश का जो प्रधानमंत्री है एक समर्थ देशवासियों का प्रधानमंत्री है, उसकी, उसके नेतृत्व में भारत अपना अग्रसर कार्य करता चला जा रहा है, आगे बढ़ता जा रहा है निरंतर। उसमें आप जैसे देश विरोधी ताकतों की कोई जरूरत नहीं है।
एमएसपी थी, एमएसपी है, एमएसपी थी, एमएसपी रहेगी, एमएसपी ख़त्म नहीं हो रही। यहाँ तक कि हम जो आधुनिक मंडियाँ हैं, प्रतिस्पर्धी मंडियाँ हैं और खोलने जा रहे हैं।
देखिए, ये बात अब से नहीं, जब से कानून लगा है, ये कानून बना था, जब से बिल पास हुआ था, तभी से किसानों को समझाया जा रहा है कि एमएसपी लागू रहेगी, एमएसपी पे कानून भी बनेगा, सब कुछ है। ना तो एमएसपी बदली गई है और ना बदली जाएगी। मगर गुमराह करने वाले कपटी सियार भेड़िए और हमारे देश के जन विरोधी, उनका क्या करोगे जो भोले भाले लोगों को भड़काते हैं और ऐसे लोगों को किसान आंदोलन के अंदर इकट्ठा कर लेते हैं कि जिनका किसान आंदोलन से कोई सरोकार नहीं है। अब आप देखिए लेडीज़ों का क्या सरोकार है, वहाँ पे सत्तर सत्तर अस्सी अस्सी साल के बुजुर्ग बैठे हैं, उनका आंदोलन से क्या सरोकार है। जितने भी अपने पढ़े लिखे नौकरी पेशा करने वाले लोग बैठे हैं, वो किसान आंदोलन में आके घुसे बैठे हैं, उनका किसान आंदोलन से क्या सरोकार है। दीप सिद्धू जो कि एक फिल्म मेकर, फिल्म स्टार था, वो भी किसान आंदोलन में आकर के बैठ गया, जो कि अब एक लुका छुपी का एक काम कर रहा है, कहीं छुपता फिर रहा है, कायरों की तरह से मुंह छुपाता हुआ घूम रहा है।
उसका इस आंदोलन में क्या काम है? एक और दूसरा उसमें डॉन है, ठीक है, उसका क्या काम है? जब तू भैया गुंडागर्दी से इतना पैसा कमा लेते हो, रंधावा नाम है उसका, ठीक है, तो उसका क्या काम है इस आंदोलन से? और फिर अब आप बताइए, जितने ये अपने आप को इसके किसानों के मुखिया बोलते हैं, किसानों के नेता बोलते हैं, इतना बड़ा चढ़ा करके इतना गंदा गंदा बयान दिया है इन लोगों ने, इनको तो तुरंत इनके बयान के आधार पे, जनता की भावनाओं को भड़काने के आधार पे तुरंत जेल में डाल देना चाहिए। इनके लिए सहानुभूति क्यों पैदा हो रही है और ये इनको अभी तक खुला हुआ क्यों छोड़ रखा है? ये भारत सरकार की कमी है ना, हमारे कानून में कमी है जो इन लोगों को खुला छोड़ रखा है। इनको तुरंत एकदम बंद कराना चाहिए। देखिए, दुनिया जानती है उन्नीस सौ चौरासी के अंदर लाखों सिखों का नरसंहार किया था। किसने किया था, क्यों करवाया था? एक इंदिरा गांधी जो हमारे देश की भूतपूर्व प्रधानमंत्री थी, उनकी हत्या का बदला लेने के लिए लाखों सिखों का नरसंहार कर दिया गया था। किसके द्वारा? कांग्रेसियों के द्वारा, कांग्रेसी कार्यकर्ताओं के द्वारा सिखों का जो नरसंहार हुआ था उसको कांग ये कि सिख लोग भूल गए। आज हालत ये है, सिख लोगों को सबसे ज़्यादा अगर कोई गुमराह कर रहा है तो वो कांग्रेस पार्टी के एक जोड़ी है, राहुल और प्रियंका गांधी की। ठीक है, कहने को तो ये भाई बहन की जोड़ी है, मगर देश के अंदर सबसे ज़्यादा जन विरोधी बात करके और तमगा हासिल और मेडल लेने वालों में राहुल और सोनिया गांधी का नाम सबसे आगे है। देखिए, जहाँ कहीं पे भी हिंदुस्तान के अंदर कुछ भी अगर गलत या सही कुछ भी होता है तो ये लोग सबसे पहले बढ़ चढ़ करके अग्रसर उसमें हिस्सा लेते हैं। अच्छी जगह भारत के हित की बात कोई होती है उसमें एक बार भी नहीं जाते ये लोग।